नमस्कार दोस्तों, pregnancy life and you channel में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 14 अक्टूबर 2023 को लगने वाले सूर्य ग्रहण के बारे में और इसका असर गर्भवती महिलाओं के ऊपर क्या पड़ने वाला है, भारत में ये ग्रहण दिखाई देगा या नहीं दिखाई देगा, इसका सूतक काल क्या रहने वाला है, क्या सावधानी आपको प्रेगनेंसी के दौरान ग्रहण काल और सूतक काल के दौरान रखनी है, ये हम सब कुछ इस वीडियो में जानेंगे। देखिए, सूर्य ग्रहण वैसे तो आते हैं जाते हैं, लेकिन नॉर्मली यही कहा जाता है कि जब आप गर्भवती होती हैं तो इसका असर आपके ऊपर कुछ ज़्यादा होता है, आपको ज़्यादा कुछ सावधानियां भी रखनी होती हैं, कुछ कार्य आपको करने होते हैं और कुछ कार्य से आपको बचना चाहिए। ये सब हमारे शास्त्रों में कही गई हैं, धर्म में, हर प्रकार के धर्म में इस तरीके की बातें होती आई हैं, चाहे वो कोई भी धर्म हो, हिंदू धर्म हो, कोई भी धर्म हो, वो अपने अपने तरीके से इस बारे में बात करते हैं कि ग्रहण के समय पे क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। तो चलिए बात करते हैं इस ग्रहण के बारे में। तो ये जो ग्रहण होने वाला है ये एक वलयाकार सूर्य ग्रहण होने वाला है। इसमें जब ग्रहण लगता है तो सूर्य एक तरीके की रिंग के रूप में दिखता है, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं रिंग ऑफ फायर। यानी कि आप कल्पना कर सकते हैं कि आकाश में कोई अंगूठी के शेप की चीज है जिसमें कि अग्नि प्रज्वलित हो रही है। तो ये शेप का जो सूर्य आपको देखने को मिलता है जब वलयाकार सूर्य ग्रहण होता है, और यही 14 अक्टूबर 2023 को आपको देखने को मिलेगा। देखिए, ग्रहण जैसी घटनाएं गर्भवती महिला के लिए काफ़ी ज़्यादा चिंता का विषय तो होती ही है, क्योंकि काफ़ी जैसे धर्मों में मैंने कहा है कि ये आपके लिए अशुभ संकेत लेके आने वाली माना जाता है और बच्चे के लिए भी कहीं ना कहीं पे अच्छा नहीं माना जाता है अगर प्रेगनेंसी के दौरान ग्रहण लग रहा है। लेकिन अगर आपको सावधानियाँ रखते हैं तो इससे आप डेफिनेटली बच सकते हैं। ये तो खैर पुरानी बातें हुई और पहले इन सब चीज़ों को लोग सुपरस्टिशियस या फिर अंधविश्वास कह के टाल दिया करते थे। खैर, अभी भी इस वीडियो को जो सुनने वाले होंगे लोग, वो काफ़ी कमेंट्स में ये बोल सकते हैं कि ये एक तरीके का जो है एक सुपरस्टिशन है या फिर एक अंधविश्वास है। लेकिन अगर आप इसको तो विज्ञान की दृष्टि से भी देखें तो विज्ञान भी अब सोलर एक्लिप्स या फिर सूर्य ग्रहण या फिर इस तरीके के ग्रहण के दुष्प्रभावों को मानने लगा है। पहले तो बोलते थे कि भाई आप कैसे भी देख सकते हो, नंगी आंखों से भी देख सकते हो, लेकिन अब जो है कुछ स्पेशल गाइडलाइंस भी पास करता है। अगर आप नासा की वेबसाइट में जाके देखेंगे तो वहाँ पे भी आपको स्पेशल गाइडलाइंस मिलेंगी कि आपको ग्रहण के दौरान अगर आपको देखना भी है ग्रहण को तो चश्मा लगा के देखना है, स्पेशल प्रकार के चश्मे होते हैं। तो जो पुरानी बातें हैं वो कहीं ना कहीं पे अब लोग एक्सेप्ट कर रहे हैं, क्योंकि जो इस समय पे किरणें निकलती हैं वो वातावरण को काफ़ी ज़्यादा दूषित कर देती हैं और ये दूषित तरंगें होती हैं ये डेफिनेटली मानव जीवन पे प्रभाव डालती हैं। और जब गर्भवती हैं आप तो आप वैसे ही काफ़ी ज़्यादा संवेदनशील और कमज़ोर होती हैं और ऐसे मौके पे अगर आप ऐसी तरंगों के संपर्क में आएंगे तो कुछ ना कुछ गलत घटित अवश्य हो सकता है। ऐसे धर्मों में मान्यताएं हैं और इनको अगर हम समझते हैं, इनका हम पालन करते हैं, सावधानी रखते हैं तो इसमें कोई नुकसान भी नहीं है। इस समय पे वातावरण में नकारात्मक ऊर्जा बहुत ज़्यादा प्रबल होती है। चलिए अब समझते हैं कि ग्रहण का टाइम क्या रहने वाला है। 14 अक्टूबर 2023 को ये जो है शाम को आठ बज के तैंतीस मिनट पे ग्रहण शुरू हो जाएगा और ये आधी रात तक दो बज के पच्चीस मिनट तक रहने वाला है। तो जब भी सूर्य ग्रहण होता है तो अमावस्या की रात होती है। तो ये जो समय मैंने बताया है ये भारतीय समय के अनुसार है और ग्रहण जो है अलग-अलग जगह पे लग रहा है।
तो अगर आप ऐसे किसी क्षेत्र में हैं तो वहाँ पे आप अपने हिसाब से इस टाइम को अपने टाइम जोन के हिसाब से कैलकुलेट कर सकते हैं। अब चलिए समझते हैं कुछ सावधानियों के बारे में कि ग्रहण काल के दौरान आपको क्या-क्या करना है और क्या-क्या नहीं करना है। सबसे पहले तो दोस्तों आपको ग्रहण काल में बाहर नहीं जाना है। बाहर आपको जाना बिल्कुल मना होता है इस समय पे, बाहर बिल्कुल ना जाएं। नग्न आंखों से आप बिल्कुल भी ग्रहण को नहीं देख सकते हैं। अगर आप ऐसा करते हैं तो मान्यता के अनुसार इसका सीधा असर बच्चे के ऊपर पड़ता है। मानसिक और शारीरिक रूप से बच्चे के ऊपर इसका बुरा प्रभाव पड़ता है, तो आप ऐसा बिल्कुल भी ना करें। लेकिन अगर आपको किसी भी कारणवश बाहर जाना पड़ रहा है तो आपके लिए कुछ उपाय भी हैं। इसके लिए आप ग्रहण काल से पहले ही कुछ तुलसी के पत्तों को तोड़ लीजिए। तुलसी के पत्ते का अगर आप लेप अपने पेट पे लगाते हैं तो इससे आपको काफ़ी ज़्यादा सुरक्षा मिलती है। तो ये आप वैसे भी कर सकते हैं, चाहे आप बाहर जा रहे हैं या नहीं जा रहे हैं, आपने पेट के ऊपर तुलसी का या फिर चंदन का लेप अवश्य लगाएं। इससे ग्रहण की हानिकारक किरणों का असर आपके ऊपर नहीं होता है। तुलसी के पत्ते की और भी महत्वता है, जैसे कि घर में जो भी खाना है, पानी है, उसमें भी आप तुलसी का पत्ता पहले ही डाल दें, क्योंकि तुलसी के पत्ते में वो सब गुण होते हैं जिससे कि ग्रहण की हानिकारक और दूषित किरणें खाने या फिर पानी की जैसे चीज़ों को दूषित नहीं कर पाती हैं। वैसे तो ग्रहण काल में आपको खाना बिल्कुल ही वर्जित होता है, लेकिन अगर आप की प्रेगनेंसी किसी भी रूप में सही नहीं चल रही है, कोई प्रॉब्लम आ रही है, तो आप इन सारे नियम्स को फॉलो बिल्कुल भी ना करें। जो भी मैं आपको बता रहा हूँ या फिर मैंने आपको जो बताए हैं, आप नॉर्मल रहें एकदम। बस ये कोशिश करें कि घर के अंदर ही रहें और घर के बाहर आपको नहीं जाना है। और अगर आपकी प्रेगनेंसी एकदम सही चल रही है और नियम का पालन करना चाहते हैं तो इस समय पे खाने पीने के ऊपर मनाही होती है, आपको कुछ भी खाना नहीं चाहिए, कुछ भी पीना नहीं चाहिए। वैसे तो ये ग्रहण जैसे मैंने बताया कि आठ बजकर तैंतीस मिनट पे शुरू होगा, तो कोशिश करिए कि आप इससे पहले ही अपना खाना पीना खा चुके हों, क्योंकि, अ, समाप्त होने के बाद ही आपको जो भी करना होता है उसके बाद ही आप कर सकते हैं। दो बजकर पच्चीस मिनट पे समाप्त होगा, तो अपना खाना पीना ऐसे रखें कि इस दौरान आपको भूख ना लगे, इस दौरान आपको प्यास ना लगे। पानी भी आप नियमित ही पिए, बहुत ज़्यादा पानी भी ना पिए, क्योंकि इस समय पे शौचालय जाने पे भी मनाही होती है। तो आपको बहुत ही लिमिटेड और बहुत ही इतना खाना है कि आपको ना भूख लगे, ना प्यास लगे और ना ही आपको पेशाब आए। लेकिन अगर आपको फिर भी कुछ इमरजेंसी में खाने पीने की आवश्यकता पड़ती है तो जैसे मैं बता चुका हूँ कि तुलसी का पत्ता पहले ही खाने में डाल दें, तो ऐसा खाना ही आप खाएं जिसमें आप पहले से ही तुलसी का पत्ता डला हुआ हो। साथ ही में इस समय पे आपको सोना भी नहीं होता है। आप ये नहीं कर सकते हैं कि आपने खाना पीना खा लिया और आराम से अपने कमरे में गए और सो गए, ऐसे बिल्कुल भी आप नहीं कर सकते हैं। सूर्य ग्रहण के समय या फिर किसी भी ग्रहण के समय पे सोने के ऊपर मनाही होती है। अपने बेड पे लेट जरूर सकते हैं, लेकिन आपको सोना नहीं है, मतलब आपको नींद नहीं लेनी है। ग्रहण काल के दौरान आपको कोई भी एनी चीज, नोकीली चीज को छूने से बचना है। अगर आप ऐसी कोई भी चीज को छूते हैं, जैसे कि पिन हो गई, सुई हो गई, कील हो गई, कैंची, चाकू, इस तरीके की नुकीली कोई भी चीज छूते हैं तो इससे ऐसा माना जाता है कि बच्चे के अंग का कटने और फटने का भय भी बना रहता है। जैसे आपने देखा होगा कुछ बच्चे के होंठ चिपके हुए या फिर जन्म से ही कटे हुए रहते हैं, तो ऐसा माना जाता है। ये मैं ज़रूरी नहीं है कि मैं ये बोल रहा हूँ कि ये इस वजह से ही होता है, लेकिन ऐसा बिलीफ है कि ऐसे कुछ भी समस्या आ सकती है। तो अगर जब आप प्रिकॉशंस ले रहे हैं तो सारे ही प्रिकॉशंस लीजिए। इस समय पे आपको बिल्कुल अपने मन को साफ रखना है, कोई भी किसी के बारे में बुरे विचार आपको नहीं लाने हैं, किसी भी बच्चे के ऊपर हाथ नहीं उठाना है, कोई भी अपशब्द आपको नहीं बोलने हैं। इस समय पे पूजा करना एकदम वर्जित माना जाता है। आपको पूजा बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। आपको मंदिर भी जो है अपने ढक देने हैं। पहले तो मंदिर जो बाहर होते हैं, जो पब्लिक के लिए होते हैं, वो तो ऑलरेडी ही बंद हो चुके होते हैं, चाहे कोई भी ग्रहण हो वो मंदिर सब बंद हो जाते हैं। लेकिन आप ऐसा भी ना करें कि अपने घर के मंदिर के आगे बैठ जाएं, ऐसा भी आपको नहीं करना है, क्योंकि ग्रहण काल के दौरान मंदिरों को छूना नहीं होता है। भगवान की जो प्रतिमाएं होती हैं उनको भी आपको नहीं छूना होता है। तो मंदिर अच्छी तरीके से बंद कर दीजिए। आपके घर में अगर मंदिर है वो ओपन है तो पर्दा लगा दीजिए। तो पूजा पाठ इस समय पे आपको नहीं करनी है, लेकिन आप इस समय पे अगर मंत्रों का उच्चारण करते हैं तो माना जाता है कि वो बहुत ज़्यादा आपके लिए फ़ायदेमंद होते हैं। आप हनुमान चालीसा, दुर्गा स्तुति, शिव चालीसा, गायत्री मंत्र, ऐसे मंत्रों का जाप इस समय पे करते हैं तो ये आपके लिए और घर में पल रहे बच्चे के लिए शुभ संकेत लेकर आते हैं। वैसे माना जाता है कि ग्रहण के समय पे अगर आप इन मंत्रों का जाप करते हैं तो आपको कई लाख गुना फल मिलता है। अब जब ग्रहण काल खत्म हो गया उसके बाद आपको नहा लेना चाहिए। जो आपने कपड़े पहने हुए हैं उनको भी आपको चेंज कर लेना चाहिए। जिस पानी से आप नहा रहे हैं कोशिश करिए कि उसमें आप गंगा जल छिड़क दें, या फिर आप नहाने के बाद भी अपने ऊपर गंगा जल छिड़क सकते हैं। और सिर्फ अपने ऊपर ही नहीं, आपको पूरे घर में गंगा जल का छिड़काव करना है, जिससे कि अगर किसी भी रूप में दूषित किरणें घर के अंदर आई हैं तो उनका जो इफेक्ट है वो समाप्त किया जा सके। तो एक तरीके से गंगा जल छिड़क के आप जो भी नकारात्मक ऊर्जा है या नेगेटिविटी है उसको आप ख़त्म करते हैं। आप कहीं पे भी हैं, आप इन सब सावधानियों को जरूर बरतें। भारत की अगर बात कर ली जाए तो भारत में ये ग्रहण नहीं दिखाई देगा और इसीलिए भारत में इसका सूतक भी मान्य नहीं होगा। लेकिन मेरी वीडियो हिंदी में है तो आप ज़रूरी नहीं है कि आप इंडिया से ही देख रहे हैं, हो सकता है कि आप अलग देशों से भी देख रहे हो। तो अगर आप जमैका में हैं या फिर संयुक्त राज्य अमेरिका में हैं, कोलोराडो में हैं, मैक्सिको में, Oregon, Utah, Arizona, Texas, Nevada, दक्षिण और मध्य अमेरिका और पृथ्वी के पश्चिमी गोलार्ध में अगर कहीं पे भी स्थित है तो ये ग्रहण आपको दिखाई देगा। और जिस तरीके से मैंने बताया कि रिंग ऑफ फायर के रूप में दिखाई देगा, तो वहाँ पे अगर आप तो वहाँ पे अगर आप स्थित हैं तो इन सब बातों का आपको अधिक ध्यान रखना है। भारत में है और क्योंकि मैं बता ही चुका हूँ कि भारत में दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन फिर भी मैं ये बोलूँगा कि क्योंकि ये जो एक तरीके की घटना होती है सूर्य ग्रहण, चंद्र ग्रहण, ये यूनिवर्सल घटना होती है। ये ऐसा नहीं है कि किसी लोकेशन में केंद्रित है और अगर किरणें निकल रही हैं तो किरणों को कहीं पे भी फैलने से या फिर जाने से कोई रोक नहीं सकता है। इसीलिए अगर थोड़े बहुत आप प्रिकॉशंस ले सकें इंडिया में भी तो आपके लिए अच्छा ही रहेगा। वैसे तो ये विषय अध्यात्म का विषय है, धर्म का विषय है और मान्यताओं का विषय है, तो अगर आप ये सब चीज़ों को मानते हैं तो डेफिनेटली आपको इन सब चीज़ों का अनुसरण करना चाहिए। बाकी साइंस ने भी बाकी साइंस ने भी अब धीरे धीरे करके इन सब बातों को स्वीकार करना शुरू कर दिया है कि ये जो घटनाएं हैं ये इतनी ज़्यादा हल्के में नहीं ली जा सकती हैं। धीरे धीरे करके गाइडलाइंस आ रही है, अभी आने वाले समय में सब कुछ और भी आ सकता है। तो जो चीज़ हमें मालूम है, जो कि हमारे धर्मों ने पहले ही हमें सिखाया है, हमें उसका अनुसरण करना चाहिए। ये वीडियो आपको कैसे लगी आप हमें कमेंट करके अवश्य बताएं। इस तरीके की प्रेगनेंसी से संबंधित वीडियो के लिए आप हमको यूट्यूब पे सब्सक्राइब करें, Facebook पे फॉलो करें और Instagram में भी आप हमको फॉलो कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।